राजगर छेतर के नया गाउं बॉलका के भाटीन का कुवा के पास खेत में बने मकान के ब्रामदे में सोर रही एक महिला की मंगल वारात को हत्या कर दी गई राजगर के थाना अधिकारी विनोस सामरिया ने बताए कि बुद्धवार की सुबह करीब साड़े नो बजे टेलीफोन से सूचना मिली की नया गाउं बॉलका में एक महिला संदीक्द परिस्तित्यों में मौत होने की कारण अपने मकान के ब्रामदे में चार पाई पर पड़ के कारणों का पता किया जा रहा है इस मामले में दो टीमें गठित कर भेजी जा चुकी है घटना इस्तल पर FSL डोग स्कुएड ने पहुंचकर साक्षे जुटाए इसके अलावा जिला पुलीस अधिक्षक तिजसुनी गोतम अतिरिक जिला पुलीस अधिक्षक शिरिमन मीन सही सभी आला अधिकारियों ने घटना इस्तल पर पहुंचकर जय जलिया मरतका महिला बत्तो देवी मीना का शाव राजगर्ची के सलह की मोर्चरी पहुचवाया जहां उसका मेडिकल बोर्ड से पोश्ट माटम कराकर परिजनों को सोब दिया गया कोतवाल ने बताय कि मरतक की सुबह भैसों को पानी पिलाने के लिए खेल पर गई थी उसने देखा वहां ताई अभी तक चार पाई पर कैसे सोई हुई है इसके बाद करीना ने उसकी पुत्री अक्षरा से यह बात कही इस पर उन्होंने जाकर देखा तो चार पाई पर खुन दिखाई दिया और वे दर कर वापिस घर आ गई तथा घटना के बारे में उन्होंने परीजनों को जानकारी दी इसके बाद उन्होंने घटना की सूचना पुलिस को दी घटना की सूचना मिलते ही बड़ी संक्या में महिला पुरुष्ट घटना इस्तल पर इकठा हो गए मरतका महिला घर में अके एक महिला संदिक परिस्थितियों में मोत होनी की वज़े से अपने घर के चोबारे पर खाट पर ही पड़ी हुई है तुरत मोके पर पहुचे पहुचकर देखा गया तो प्रथम दस्थिया महिला संदिक परिस्थितियों में हत्या की गई है हत्या का कानडों का भी पता कर रहे हैं दो टीमें बेच चुके हैं मौके पर FSL, Dog Squad वे SP साहब, Edition SP साहब और सभी आला अधिगारी मौके पर गटना का जायजा लिया गया है मर्तका बत्तु देवी, वाइप ओफ महेशन मीना उम्र 48 साल निवासी नया गाओं बोलका की रहने वाली है जिसका मौके से लाकर CSC राजगर के अंदर Medical Board की द्वारा Postpartum कराए गया है शव परीजनों को सुखुर्ट किया गया है इस महिला के दो बेटे हैं जो गुजरात में है और जो इसका पती है कुछ दिल्ली में नोकरी करता है मौके पर अभी इसका पती मौके पर उपस्तित है शेगरी जैसी कारवाई देंगे निया उनसार कारवाई की जाएगी